पूस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे चैनल S.G.S.I. डिक्टेशन के लबब यह सु डिक्टेशन में आपको देने वाला हूँ, बहुत अच्छी डिक्टेशन है और बहुत अच्छा मैटर है इसी तरीके की और भी कावी सारी डिक्टेशन के लिए, कावी लाइब लेक्टर के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लेक्टर को लाइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शियर करें फिलाल विना किसी टाइम को वेस्ट की हुए आज की डिक्टेशन सौस अब प्रती मिनिट में लिखेंगे पांच मिनिट का डिक्टेशन रहेगा सभी लोग बड़े अच्छे से लिखें और आउटलाइन सब्दिचन को एक सारे नियमों में बान करके बनाने का प्रयास करें डिक्टेशन का पीडियेब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में मेरा नमबर दिया हुआ है वहां से आप हमारे वाट्सप गुरूप में जुड़ सकते हैं और आगे की स्टडी को कंटिन्यू लग सकते हैं चलिए लेखेंगे आज की हंडेट बाट पीएम सौसब्त प्रतिमिर्ट की गति से एक अच्छी डिक्टेशन लेखेगा अध्यक्षम होता है प्रस्टा चार दिन प्रति दिन समाज में जहर की तरह फैलता जा रहा है और इसका समादान आसानी से नहीं हो पाता यह एक सामाजिक बुराई समाज को भी मार करती जा रही है जो देश के सरवांगीन विकास में बाधक है देश में लोक पाल उच्छ सरकारी पदों पर आसीन व्यक्तियों द्वारा किये जा रहे ग्रस्टाचार की सिकायतें सुनने एवं उन पर कारवाही करने के लिए अधिकरत है भारत विश्व का सबसे बड़ा लोक तांत्रिक देश है और किसी भी लोक तांत्रिक देश की सरकार के लिए जरुरत होती है सासन में पारदर्सिता सत्ता का मनुविग्ञान विल्कुल अलग किस्म का होता है सत्ता में मौजूद लोगों को चाहिए की देश की जनता के हित में कामकार करें इस मामुले में पारदर्सिता की आवश्यता होती है जब पार दरस्ता नहीं होती है तो ब्रस्ता चार पनपने लगता है ऐसे में जरूरी हो जाता है एक ऐसी संस्ता हो जो बताए कि कहां और क्या गलत हो रहा है समय पर उसकी जाच हो इस काम के लिए भारत के संदर्व में केंद्रिये इस्तर पर लोगपाल की आवस्यक्ता मैं सूज की जाती रही है ब्रस्ता चार को मिटाने और दूर कारने के लिए विविन देशों में समय समय पर अने कदम उठाए गए हैं स्वीडन में सर्व प्रतम 1809 में संभीधान के अंतर गत ओम बुड मैन की इस्तापना की गई फिन लेंड में 1908 में डैनमार्क में 1904 में नारवे में 1961 में ओम बुड्स में लोगपाल की इस्तापना प्रश्टा चार समाथ करन के लिए की गई विविन देशों में ओम बुड्स में को विविन नामों से जाना जाता हैं इंगलेंड में इसे आयुक्त के नाम से जानते हैं भारत में इसे लोगपाल के नाम से जाना जाता है देश में भ्रष्टा जार एक ऐसी आप रादिक गतिविदी है जो देश को खोकला करती जा रही है इसके खिलाब लड़ाई लड़ने के लिए सरकार द्वारा एवं अन्य इमांदार लोगों द्वारा कई सारे तरीके अपनाएं जाते रहे हैं उन्हीं मैंसे एक लोगपाल है धारत में कोई ऐसी जाज एजेंसी नहीं है जो सरकार से उपर हो जैसे की CBI ग्रह मंत्रा लेके अंतरगत आता है आई कर विवार वित मंत्रा लेके अंतरगत आता है और आई भी PMO के तहत आता है इस तरह से भारत में जितनी भी जाज एजेंसी हैं वे किसी ना किसी मंत्रा लेके तहत आती हैं ऐसे मैं कोई भी जाज एजेंसी अपने उपर के विवाद की जाज नहीं कर सकती है इसलिए हमेशा एक ऐसी एजेंसी बनाने की मांग की जा रही थी जो सरकार और मंत्रा लेके दोनों से उपर हो ब्रस्ता चार से निपटने के लिए ऐसी अवधारना बनाई गई जो सभी सरकारी विवागों से भी उपर हो और इसे ही लोगपाल कहा गया है लोगपाल सब्द की उत्पति संस्क्रत के सब्द लोगपाला से हुई है जिसका मतलब होता है लोगओं की देखवाल कारने वाला अता लोगपाल सब्द से ही पता चलता है ती यह जनता के हित के लिए होता है दर असल लोगपाल एक ब्रस्टा चार विरोधी प्राधी करन है जो भारत के गढ़ तंत्र में जनहित का प्रतिनिधित्व करता है सब्सक्राइब करें और डिस्क्रिप्शन में पीडियेफ मिल जाएगा वहां से डाउनलोड करके अपनी डिक्टेशन को आगलन करें और उसको मिलाने की कोशिस करें नमस्कार